सब्सक्राइब करें अमन्स किचन यूट्यूब चैनल पे और बेल आइकन पर प्रेस करें मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये देखो आप, ये बनाई है मैंने घर पे कढ़ाई paneer. और इस kadai paneer की खास बात यह है कि ये इतनी ज़्यादा टेस्टी और देखने में इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त है कि मैं आपको क्या बताऊँ। इसमें मैंने कैप्सिकम, अनियंस, Tomatoes का इस्तेमाल किया है और इसकी gravy जो है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है। paneer बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है और इसकी recipe के अंदर काफ़ी ढेर सारी ट्रिक्स हैं जो कि आपको पता चलेंगी तो आप घर पे आसानी से इसे बना सकते हैं। तो recipe शुरू करें। तो kadai paneer बनाने के लिए मैंने जो है यहाँ पे कुछ vegetables का इस्तेमाल किया है, जैसे कि छः टमाटर का इस्तेमाल किया है मैंने, चार प्याज का इस्तेमाल किया है, चार से पाँच जो है हरी मिर्चें हैं, दस से बारह पीसेस जो है वो लहसुन के हैं, दो बड़ी कैप्सिकम है यहाँ पे और थोड़ा सा जो है हरा धनिया है। इसमें से हम क्या करेंगे, थोड़े से vegetables को अलग कर लेंगे, उसको हम बाद में ऐड ऑन करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है मैं दो कैप्सिकम को अलग कर देता हूँ, दो Tomatoes को अलग कर लिया है और एक जो है प्याज को अलग कर लिया है। तो इनको जो है अब हम बाद में ऐड ऑन करेंगे हमारी gravy में। तो बाकी जो चीज़ें हैं उनको जो है हम चॉप कर लेते हैं। प्याज को जो है यहाँ पे मोटा मोटा स्लाइस कर लिया है, Tomatoes को जो है थोड़ा पतला पतला काट लिया है, थोड़ा सा आप बड़ा काट लीजिएगा, इसको हमें अभी पकाना पड़ेगा। और उसी के साथ में यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ को मैंने गोल गोल बड़ा बड़ा काट लिया है। और जो हम लोग का Garlic है, लहसुन है, उसको हम ऐसे ही रखा रहने देंगे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे vegetables रेडी हैं। और इसी के साथ हमें थोड़े से मसालों की ज़रूरत पड़ेगी। तो एक बड़ा चम्मच जो है यहाँ पे मेरे पास है काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच है यहाँ पे लौंग। तो इनको जो है अब हम gravy में ऐड ऑन करेंगे। तो सबसे पहले Pressure Cooker के अंदर जो है हम थोड़ा सा Oil ऐड करेंगे। यहाँ पे जो है आधी करची के बराबर ऐड किया है। उसके बाद जो है लौंग काली मिर्च का जो मसाला था हम उसको जो है Pressure Cooker के अंदर ऐड कर देंगे। तेल में थोड़ी सी देर हम पकाएंगे। उसके बाद जितने भी vegetables हैं उन सबको आप एक बार में ऐड कर दीजिएगा और इसे जो है हम लोग दो से तीन मिनट पकाएंगे। तो यहाँ पे जो है मैंने एक छोटा चम्मच नमक ऐड ऑन कर दिया है हम लोग की gravy के लिए। अब यहाँ पे जो है इसे हम लोग को पकाना है, हम लोग इसे पकाएंगे। यहाँ पे मैं Pressure Cooker का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो बिना पानी ऐड ऑन किए हम लोग जो है इसे प्रेशर कुक करेंगे एक विसल तक के लिए। और जैसे ही ये ठंडा होगा हम इसे साइड में रख देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने paneer लिया है। आप जो है paneer को थोड़े से मोटे मोटे क्यूब्स में काटिएगा, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने बीच में से काटा है और इसके बड़े बड़े क्यूब्स कर दिए हैं। आप जो है अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से क्यूब्स को रख सकते हैं, बिल्कुल आपके ऊपर है। तो यहाँ पे जो है मैं आधा किलो paneer का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा paneer रेडी है। उसके बाद हम जो है paneer को फ्राई करेंगे। तो गर्म Oil में जो है आप paneer को ऐड करिएगा। तो यहाँ पे जो है ज़रूरी नहीं है कि आपको हर साइड से ही paneer को अच्छे तरीके से गोल्डन फ्राई करना है। यहाँ पे जो है आप ऐसे ही मिक्स कर सकते हैं और जितना गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है, आप उसको जो है कवर कर सकते हैं। साथ में एक बोल के अंदर पानी लिया है मैंने और नमक उसके अंदर ऐड ऑन किया है एक छोटा चम्मच। ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि गर्म paneer को जो है आप ठंडे पानी में अगर ऐड ऑन कर देंगे बाद में तो paneer जो रबर बन जाता है वो नहीं बनेगा। तो यहाँ पे मैंने Pressure Cooker खोल के देखा है, सब वेजीज अच्छी तरीके से पक चुकी हैं, अच्छी तरीके से ठंडी भी हो चुकी हैं। अब इसका जो है अब हम पेस्ट बनाएंगे। यहाँ पे मैंने Pressure Cooker के अंदर पानी ऐड ऑन नहीं किया था तो आप देख सकते हैं, लेकिन फिर भी पानी काफ़ी आ गया, वो क्योंकि हमारे Tomatoes की वजह से। अब जो है अब हम Pressure Cooker के अंदर जो है लगभग तीन करछी ऑयल ऐड करेंगे और यहाँ पे जो है एक छोटा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे। जैसे ही ज़ीरा अच्छी तरीके से पक जाएगा उसके बाद जो है अब हम gravy को ऐड ऑन करेंगे। इसको अच्छी तरीके से हमने ब्लेंड कर लिया था और ब्लेंडर के अंदर जितना भी मसाला बचा हुआ है थोड़ा सा पानी ऐड करके आप जो है उसे यहाँ पे gravy के अंदर ऐड कर दीजिएगा। लगभग आप इसे दो मिनट पकाएंगे, उसके बाद हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटे चम्मच जो है यहाँ पे मैंने कश्मीरी Lal Mirch Powdr का इस्तेमाल किया है। ये कश्मीरी Lal Mirch Powdr जो है थोड़ी सी कम तीखी होती है। और यहाँ पे जो है फिर अब हम Dhaniya Powdr ऐड करेंगे तीन छोटा चम्मच। जब आप इसे ऐड कर दें उसके बाद आप नमक ऐड करिएगा एक छोटा चम्मच, क्योंकि अब हम एक छोटा चम्मच पहले ही ऐड ऑन कर चुके हैं। और इस मसाले को जो है अब हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मसाला जो है आपको जब तक पकाना है, जब तक ऑयल अच्छी तरीके से साइड से निकल ना जाए, उसके लिए आपको कम से कम पाँच से छः मिनट पकाना होगा इसको। तो अब हम जो है इसको पकाते रहते हैं और जब आप पाँच से छः मिनट पका लेंगे तो आपकी gravy कुछ इस तरीके की दिखेगी। अब जो है अब हम इसके अंदर वेजीज़ को ऐड कर देते हैं, टोमेटो, कैप्सिकम, अनियंस जो कि मैंने बचा के रखी थी। तो Tomatoes को जो है आप पतला पतला काट लीजिएगा, कैप्सिकम को जो है आप क्यूब्स में काट लीजिएगा और उसके साथ अनियन को आप बीच में से काटेंगे और उसके क्यूब्स जो है निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में। और यहाँ पे एक कटोरी जो है मैंने दही बचा के रखा था, तो ये दही भी ऐड ऑन कर देंगे। दही जो है इस gravy को जो है अच्छा सा क्रीमीनेस दे देगा और जितना भी दही आपकी कटोरी में बचा था उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके आप उसको भी ऐड कर दीजिएगा। अब जो है इसको आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। आप देख सकते हैं इसको मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर रहा हूँ और ये सारी वेजीज जो है gravy के साथ अच्छी तरीके से मिल गई हैं। जब आप ये स्टेप कर लें तो उसके बाद जो है आप इसके अंदर paneer को भी ऐड कर दीजिएगा हमारी gravy के अंदर। तो ये देखिए सारा पानी मैंने निकाल दिया है, paneer जो है बिल्कुल रेडी है। इसको भी अब हम gravy के अंदर ऐड करेंगे। लेकिन अब सवाल ये है कि हम लोग के अनियंस, कैप्सिकम और Tomatoes जो हम लोग ने बाद में ऐड किए हैं वो पके तो हैं नहीं, तो अब हमें इन्हें भी पकाना है। तो आप जो है अगर इसको पैन में पका रहे हैं तो इसको कवर करके पका लीजिएगा। यहाँ पे जो है अब मैं इसको प्रेशर कुक करूँगा। प्रेशर कुक करूँगा मैं एक विसल के लिए और इसको जो है जब तक ठंडा हो जाएगा Pressure Cooker अच्छे से, फिर उसके बाद जो है अब हम खोलेंगे इसे। तो Pressure Cooker ठंडा हो जाने के बाद हम जो है इसको खोल के देखते हैं और आप देख सकते हैं gravy जो है अभी भी बहुत गर्म है, लेकिन ऊपर से ही दिख रहा है कि कैप्सिकम जो है अच्छी तरीके से गल चुका है।
अनियंस गल चुके हैं, Tomatoes गल चुके हैं और इसको अच्छी तरीके से आप एक बार मिक्स कर लीजिएगा। और ये दिखने में ही बहुत अच्छी लग रही है। सब चीज़ें अच्छी तरीके से पक चुकी हैं। अब इसके बाद जो है अब हम एक चीज़ इसमें और ऐड ऑन करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके अंदर अब हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच घर का बना हुआ Garam Masala. ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड्स, तो इसको जो है आप ऐड कर दीजिएगा। और इसी के साथ में थोड़ा सा आप धनिया पत्ता भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ आपकी जो paneer की रेसिपी है, जो हम लोग का कढ़ाई paneer है, वो बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है, हर कोई बना सकता है इसे। तो वीडियो पसंद आया तो कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा और वीडियो पे लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसी नई नई रोज़ रोज़ रेसिपीज़ आपके साथ लेके आता रहूँगा। और अगर आपको ये पिक्चर जो है पसंद आई है तो आप मेरे को नीचे इंस्टाग्राम पे follo भी कर सकते हैं। मैं फिर मिलता हूँ आपसे नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।